तो यह प्रोसेसर होता क्या है प्रोसेसर का जो है आपके मोबैल में क्या काम आता है और यह डूइल कोर क्या है और क्या है और यह जो मीडिया टेक होता है यह क्या है चलिए मैं आपको बताता हूं पूरा का पूरा समझाता हूं कि आखिर जो है प्रोसेसर का आपके मोबैल मे काम क्या होता है तो चल्लो फ्रेंट्स मेरा नाम है अजे टकरिया और आपके हमारी यूटूब चाल पर बहुत स्वाव दहें तो चलिए फ्रेंट्स हमारा वीडियो श्टार्ट करते हैं तो देखो friends, सबसे पहले बता देता हूं core का system, core जो होता है आप जबी भी पहले के mobile खरिदने जाओगे, अभी जो है आपको कम से कम quad core तो octa core processor तो जरूर मिल जाता है, ठीक है, लेकिन उससे पहले dual core आते थे, single core आते थे, quad core आते थे, तो ये क्या था, core जीतना भी ज्यादा ह होता है, आप देखे कि, अगर मेरे पास एक मुह होगा, और मुझे एक वड़ापव खाने को मिलेगा, तो मैं उतने ही time लगाऊंगा उसको चबा-चबा के खाने में, ठीक है, अगर वही उसी जगे पे, अगर मेरे पास दो मुह होगा, और मुझे एक वड़ापव दिया ज चीज को, अब माने कि dual core के है, dual core मतलब की 2 move वाला हो गया, quad core मतलब 4 move वाला हो गया, और octa core होता है, वो 8 move वाला हो ठीक है, तो आप जो है, पूरा का पूरा system समझ गया हो, जितना core मतलब उतना अच्छा प्रोसेस कर पाएगा mobile, अब देखे, process जो होता है, वो एक chipset होता है अब जितना नया chipset होगा, उतना ही अच्छी तरीके से जो है, आपका mobile प्रोसेस कर पाएगा, अब मुह का तो system समझा दिया, मुह में जितने अच्छे दात होगे, उतने ही अच्छे तरीके से जो है, वो खाना चबाएगा, ठीक है, यही चीज जो है chipset भी काम करता है, जित दिखा होगा, Exynos का, Samsung का प्रोसेसर, और Apple अपना खुद का बनाता है, Greeno प्रोसेसर हो गया, और अभी तो बहुत ही ज्यादा फेमस है Qualcomm का प्रोसेसर, ठीक है, जिस सब को ही बहुत है कि Qualcomm का प्रोसेसर काफी ज्यादा अच्छा होता है, देखिए अच्छा होता है, हर ची आप एक नया मूबाइल लोगे तो आपका चलाने का काफी ज्यादा अच्छा लगगा, चलाओगे जितना उतना ही अच्छा लगगा, ठीक इसी तरीके से जो प्रोसेसर भी काम करता है, अब आदमी सुचता है कि नंबर देख के लिए जितना ज्यादा नंबर होता है, उतन कि एक चीज में कभी भी देख लेना, सबसे पहले आप कोई मोबाइल खरीतने जा रहे हो, उसमें कौन सा प्रोसेसर लगा है, वो देख लेना, और उस प्रोसेसर के नाम से आप गूगल पर सर्च करके देख लेना, कि उस चीप सेट उस प्रोसेसर में कितने नेनोमेटर 14 नेनोमेंटर का प्रोसेसर यूज होता है, तो आप जितने जादा नेनोमेटर कम होंके उतना ही ज़्यादा, आपका मोबाइल काफी जouchegg कर पाएगा, rapid response देख और आप पढ़ी पबगी में जो है lag वागेरा होता है, वो चिर्जो है इस नेनोमेटर के नेनोमेटर काण हो मूबाल यह सब्सक्राइबुट तो आपका मुपाल वर्क नहीं करvenge कर नहीं मुह थो गया है लेकिन और सबसिक्ट निगलने के लिए उसको निगने तो कुछ चाहिए है आपका डीर ज़्य prayers ुट नहीं जो है आपका मोबाइल अच्छी तरीके से वर्क करेंगा ठीक है तो नेनोमेटर का काम यह होता है तो आप कभी भी मोबाइल लेने के लिए जाओ तो प्रोसेसर उसमें देख लेना और प्रोसेसर में जो है कौन सा नेनोमेटर या कौन सा चीप सेट यूज किया गया है वह भी देख लेना और प्रोसेसर जो है कितना पुराना है वह भी देख लेना क्योंकि अगर पुराना प्रोसेसर होगा तो आपका मोबाइल ठीक से वर्क नहीं करेंगा अभी नया जो है मोबाइल होगा ज्यादा चार-पांच महिना ठीक से वर्क करेंगा लेकिन उसके बा तो आई होप आपको पूरा का पूरा समझ में आगा कि ये प्रोसेसर का आखिर काम क्या है तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्यूंकि हम ऐसे टिप्स और एसे टेक्नोलोजी के ऊपर जो है वीडियो बनाते रहते तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएको पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो तुछ लिए आज करें बस इतना ही गुटलग बाए बाए मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी